तो दोस्तों जेपी पावर के शेयर में आज एक बढ़िया तेजी देखने को मिली। स्टॉक काफ़ी टाइम बाद अपर सर्किट पे लॉक हो गया। फिलहाल स्टॉक का भाव सवा नौ रुपये चल रहा है दोस्तों। स्टॉक के लिए छः से सात रुपये की जो रेंज थी वो एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस लेवल थी, जहां स्टॉक काफ़ी बार आया था और सेलिंग प्रेशर देख लिया था, जिसके बाद स्टॉक नीचे आ जाता था चार पाँच रुपये के आसपास। लेकिन दोस्तों अभी फ़िलहाल जो स्टॉक में तेज़ी आ रही है, इसमें स्टॉक जो ये छः से सात रुपये की स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रेंज थी, इसको स्टॉक पार कर चुका है और अब फिलहाल वहाँ से सवा दो रुपये ऊपर चल रहा है। यानी माना जा सकता है इसको बहुत ही अच्छी तरीके से ऊपर आ चुका है, पार कर चुका है स्टॉक इस रेंज को दोस्तों। तो दोस्तों बात करें क्या कोई अपडेट आ रखा है जेपी पावर के बारे में जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी बढ़िया तेज़ी आ रही हो, तो दोस्तों फिलहाल कोई भी अपडेट नहीं है जो जिसके बारे में डिस्कस किया जाए किया जाए जिसकी वजह से स्टॉक में इतनी बढ़िया तेज़ी आ रही हो। तो चलिए एक बार स्टॉक के फाइन जो कंपनी के फाइनेंशियल्स है एक बार उसमें नज़र डाल लेते हैं और फिर स्टॉक टारगेट जानेंगे कि यहाँ से अब क्योंकि सवा नौ रुपये आ चुका है स्टॉक, इतनी बड़ी रेजिस्टेंस रेंज जो कि छः से सात रुपये की थी उसको पार कर चुका है, तो यहाँ से अब क्या टारगेट बनने वाले हैं स्टॉक के लिए। तो दोस्तों ये मैंने अब स्क्रीनर डॉट इन की वेबसाइट खोल ली है। जैसा आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जो कंपनी की अभी फ़िलहाल बुक वैल्यू है वो है पंद्रह रुपये। स्टॉक का भाव भी सवा नौ रुपये, तो माना जा सकता है कि जो बुक वैल्यू है कंपनी उससे अभी फ़िलहाल स्टॉक तो नीचे चल रहा है। लेकिन दोस्तों इसमें जो एक इंपॉर्टेंट बात है जो हमें ध्यान रखनी चाहिए, जो ये बुक वैल्यू आ रही है पंद्रह रुपये, इसमें जो दोस्तों बड़ा पोर्शन है वो शेयर कैपिटल की वजह से है। जो कंपनी के रिजर्व्स हैं वो है करीब तीन हज़ार करोड़ रुपये के, और जो दोस्तों कंपनी की शेयर कैपिटल है वो है आपकी छः हज़ार करोड़ रुपये की। यानी बड़ा पोर्शन जो है वो है शेयर कैपिटल का, शेयर कैपिटल का, जो कि दोस्तों इसलिए इतना बड़ा हिस्सा हो चुका है क्योंकि कंपनी ने काफ़ी पिछले दो तीन सालों में, जैसे हमने काफ़ी वीडियोस में डिस्कस किया है, काफ़ी सारा जो कर्ज था बैंकों का, जो कंपनी ने लोन ले रखा था, वो सारा शेयर इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट कर दिया गया था, जिसकी वजह से कंपनी की शेयर कैपिटल बढ़ी है। तो जो फिलहाल अभी बुक वैल्यू नज़र आ रही है वो मोस्ट ऑफ द दोस्तों बड़ा हिस्सा उसका शेयर कैपिटल की वजह से है। लेकिन दोस्तों बुक वैल्यू बढ़ी है, अभी भी बुक वैल्यू से नीचे में चल रहा है स्टॉक, जो कि एक अच्छी बात है। अगर दोस्तों प्राइस टू सेल्स रेशियो की बात करें, जो किसी भी स्टॉक के लिए एक इंपॉर्टेंट रेशियो होता है, तो वो चल रहा है आपका अभी 1.70 जेपी पावर के लिए। दोस्तों दो के नीचे है ये, तो ये माना जा सकता है कि अभी फ़िलहाल स्टॉक इतना महंगा नहीं हुआ है। ये जेपी पावर के लिए एक अच्छी बात है। अगर अब एक बार कंपनी के जो रेवेन्यू है और प्रॉफिट्स पर नज़र डालें, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे दोस्तों, कंपनी की जो क्वार्टरली सेल्स है वो है करीब 900 करोड़ रुपए की। ये सितंबर क्वार्टर के हिसाब से है दोस्तों, और पिछले क्वार्टर्स में भी कुछ ऐसी ही रेवेन्यू रही है, जैसे मार्च 2021 के क्वार्टर में रही है आपकी साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए की सेल्स। और दोस्तों बात करें कंपनी का लॉस कितना है या प्रॉफिट कितना है, तो दोस्तों जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, कंपनी ने जो लास्ट क्वार्टर था सितंबर वाला, उसमें करीब डेढ़ करोड़ रुपए का लॉस हुआ था कंपनी को। और दोस्तों जो मार्च का क्वार्टर था उसमें कंपनी को 200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ था। लेकिन दोस्तों ये प्रॉफिट इसलिए आया था अदर इनकम जो कि कंपनी की ज़्यादा आई थी। मैं अगर आपको दिखाऊं स्क्रीन पे, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे दोस्तों, अदर इनकम जो कि 235 करोड़ रुपए की आई थी मार्च वाले क्वार्टर में, इसकी वजह से ये जो 200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट है वो निकल के आया था।
अगर ये अदर इनकम हट जाती तो ये भी लॉस में होता। तो माना जा सकता है ये दोस्तों फिलहाल कंपनी की जो पोजीशन है ना, कंपनी इतना कोई बढ़िया प्रॉफिट कमा रही है ना इतना कोई ज़्यादा लॉस कर रही है दोस्तों। लेकिन दोस्तों जो ये लॉस बन के आ रहा है स्टॉक कंपनी का, कभी कंपनी थोड़ा सा लॉस दिखा रही है, कंपनी का कभी थोड़ा बहुत प्रॉफिट आ रहा है, ये सब मिला के डेप्रिसिएशन को मिला के आ रहा है। और डेप्रिसिएशन आपका दोस्तों नॉन कैश एक्सपेंस होता है, यानी वो हम पीएनएल में उसकी एंट्री तो कर देते हैं लेकिन हमें कैश कुछ देना नहीं होता। तो जो अगर हम देखें तो करीब 100 से 120 करोड़ रुपए की हर क्वार्टर में कंपनी दोस्तों डेप्रिसिएशन चढ़ा रही है। तो ये इसको मिला के कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है या लॉस आ रहा है वो निकल के आ रहा है। तो माना जा सकता है अगर कंपनी ज़ीरो प्रॉफिट कमा रही है दोस्तों और 120 करोड़ रुपए की दोस्तों डेप्रिसिएशन चढ़ा रही है कंपनी, तो कैश जो उनका कंपनी का कैश बुक होती है या जो कैश फ्लो है उसमें दोस्तों असलियत में कंपनी करीब 120 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमा रही होगी, या कैश फ्लो जो इनफ्लो है दोस्तों कंपनी के पास 120 करोड़ रुपए आ रहा होगा जो भी कंपनी बिजनेस कर रही है। तो कुल मिला के माना जा सकता है कि जो कैश फ्लो स्टेटमेंट है दोस्तों उसमें तो कंपनी पॉजिटिव होगी, लेकिन जो नेट प्रॉफिट की बात होती है, पीएनएल की स्टेटमेंट की बात होती है दोस्तों, उसमें कंपनी का ना कोई इतना बड़ा लॉस आ रहा है ना इतना कोई बड़ा प्रॉफिट आ रहा है। अब दोस्तों बात करें कंपनी के ग्रोथ रेट की, कंपनी ने कैसी ग्रोथ हासिल करी है पिछले कुछ 5-10 सालों में। तो दोस्तों 2010 का जो दोस्तों ईयर था उसमें कंपनी ने करीब 691 करोड़ रुपए की सेल्स जनरेट करी थी और दोस्तों वो बढ़ते बढ़ते आपकी हो चुकी है अब थ्री, जो 2021 वाला दोस्तों ईयर था उसमें हो गई थी वो सेल्स 3302 करोड़ दोस्तों सेल्स हो गई थी। अब दोस्तों बात करें कि बीच के ईयर्स की, तो दोस्तों जो आपका 2010 से था ईयर, वहाँ से तो कंपनी ने बहुत ही बढ़िया हासिल करी थी ग्रोथ। जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे 2015 तक कंपनी ने बहुत ही बढ़िया हासिल ग्रोथ करी। जो आपकी 690 करोड़ के आसपास की सेल्स थी वो 2015 तक आते आते हो गई आपकी 4140 करोड़ रुपए की दोस्तों। लेकिन 2015 के बाद से ही कंपनी की सेल्स कभी थोड़ी ऊपर है कभी नीचे है और फिलहाल अब जो चार हज़ार साढ़े साढ़े चार हज़ार तक पहुंच गई थी। जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे 2018 में कंपनी की सेल्स बल्कि 4,800 करोड़ रुपए तक पहुंच गई थी। अब वो फिलहाल घट के हो चुकी है आपकी नीचे। और जो ये 2015 के बाद से दोस्तों दिक्कत रही है, ये बेसिकली इसलिए रही है क्योंकि 2015 के बाद से ही कंपनी को कर्ज की दिक्कतें ज़्यादा होने लगी है और उसी वहाँ से उसी साल से कंपनी ने जो कर्ज था उसको इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट करना चालू किया था, उसके बारे में सोचना चालू किया था। तो इस वजह से कंपनी जो ग्रोथ है उस पर फोकस कुछ नहीं कर पाई। लेकिन जो अच्छी बात रही है दोस्तों, कंपनी ने जो इतना सारा इक्विटी काफ़ी सारा तो डेप्ट रीपे भी किया है और जो इतना सारा कर्ज था उसको क्योंकि इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट कर दिया दोस्तों, तो जो एक टाइम कंपनी की जो दोस्तों इंटरेस्ट कॉस्ट थी सालाना वो जो करीब आ रही थी ढाई हज़ार करोड़ रुपए दोस्तों, वो अब बहुत घट चुकी है और सालाना इंटरेस्ट कॉस्ट अब आ रही है कंपनी की सिर्फ साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपए के आसपास दोस्तों, जो कि एक बहुत ही बड़ा रिडक्शन है इंटरेस्ट कॉस्ट में।
अगर दोस्तों कंपनी की बैलेंस शीट की बात करें तो 2010 में कंपनी की जो शेयर कैपिटल थी दोस्तों वो थी करीब 2000 करोड़ रुपए की। लेकिन जैसे मैंने बताया आपको कंपनी ने काफ़ी सारी अमाउंट जो कर्ज था उसको इक्विटी शेयर में कन्वर्ट किया था, जिसकी वजह से ही दोस्तों कंपनी की जो अब शेयर कैपिटल है वो है करीब 6800 करोड़ की, जो कि एक बहुत ही बड़ी शेयर कैपिटल है। और जैसे मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था दोस्तों कि कंपनी के रिजर्व्स करीब 3000 करोड़ रुपए हैं, तो एक्चुअल में कंपनी के जो रिजर्व्स हैं वो है करीब आपके साढ़े तीन हज़ार करोड़ रुपए के। और क्योंकि शेयर कैपिटल का इतना बढ़िया, इतना बड़ा हिस्सा है, इन दोनों का जो कंबाइंड है दोस्तों वो कंपनी की बुक वैल्यू बन जाता है आपकी शेयर कैपिटल और रिजर्व्स को कंबाइंड करके। अगर दोस्तों कंपनी के बोरोइंग्स की बात करें तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे 2015 के आसपास कंपनी पे दोस्तों करीब बत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का कर्ज था, जो कि एक बहुत बड़ा कर्ज है। लेकिन कंपनी ने काफ़ी सारा कर्ज को प्रीपे किया है और काफ़ी सारे कर्ज को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट किया है, जिसकी वजह से कंपनी पे जब जो कर्ज है वो सिर्फ रह गया है पाँच हज़ार करोड़ रुपए का। दोस्तों कर्ज को कम करने के साथ साथ दोस्तों कंपनी को जो आप अगर फिक्स्ड एसेट्स देखेंगे कंपनी के, तो दोस्तों जो कि एक टाइम पे थे इकतीस हज़ार करोड़ रुपए दोस्तों 2018 में, अब दोस्तों वो फिक्स एसेट्स हो चुके हैं कंपनी के चौदह हज़ार करोड़ रुपए। यानी माना जा सकता है कंपनी ने काफ़ी सारे अपने जो एसेट्स थे वो भी बेचे हैं ताकि कंपनी अपने ऊपर कर्ज कम कर पाए। अब दोस्तों बात करें कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे अभी फिलहाल दोस्तों सितंबर 2021 तक का ही हमारे पास डेटा अवेलेबल है स्क्रीनर पे। अभी दिसंबर जो क्वार्टर एंड हुआ है आपका 2021 का, उसका भी शेयर होल्डिंग पैटर्न निकल के नहीं आया। तो अगर सितंबर शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से देखें तो प्रमोटर्स करीब 26% शेयर्स ओन करते थे कंपनी में, और जो डी आईज हैं यानी उसमें आपके सारे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स आ गए जो कि इंडिया के हैं, डोमेस्टिक है, और जो सारे बैंकों को शेयर्स इशू किए गए थे वो आ गए सब डी आईज में। तो उनके पास करीब कुल मिला के 28% या कहें तो 29% शेयर्स हैं कंपनी के। और दोस्तों पब्लिक शेयर होल्डर्स हैं उनके पास है करीब 44% शेयर्स। अगर दोस्तों डी I S को खोल के देखें और उनके में देखें कि किन किन कंपनियों, किन किन डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के पास शेयर्स पड़े हैं, तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे आईसीआईसीआई बैंक के पास करीब 10% शेयर्स हैं, पंजाब नेशनल बैंक के पास करीब सवा पाँच परसेंट शेयर्स हैं, सेंट्रल बैंक के पास भी करीब साढ़े तीन परसेंट शेयर्स है, यूको बैंक के पास one point twenty three percent shares है, केनरा बैंक के पास दोस्तों ढाई परसेंट शेयर्स हैं। तो दोस्तों जो ये शेयर्स होल्डिंग है जो ये दिखा रहा है कि आईसीआईसीआई बैंक के पास इतने शेयर्स है या सेंट्रल बैंक के पास इतने शेयर्स हैं, दोस्तों ये सब शेयर्स इसलिए हैं क्योंकि इन सब का जो कर्ज था कंपनी में इनको इक्विटी शेयर्स में कन्वर्ट किया गया था। ऐसा नहीं है कि इन्होंने कंपनी में शेयर्स खरीदे थे ओपन मार्केट से, इनको इनके कर्ज के बदले कंपनी के शेयर्स दिए गए थे, जो कि दोस्तों 10 से 12 रुपए की रेंज में शेयर्स दिए गए थे सभी को। अब दोस्तों बात करें कि स्टॉक यहाँ से कहाँ तक जा सकता है, स्टॉक में कितनी तेज़ी देखने को मिल सकती है, तो अगर हम एक महीने का चार्ट खोल के देखें तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे दोस्तों, एक महीने में, पिछले एक महीने में स्टॉक ने 55% की तेज़ी दिखाई है और पिछले 5 दिनों में करीब अट्ठारह उनतीस उन्नीस परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है शेयरों में।
दोस्तों जो छः से सात रुपये की रेंज थी वो एक बड़ी रेजिस्टेंस रेंज थी जहां स्टॉक बार बार सेलिंग प्रेशर देख लेता था, जिसको स्टॉक ने अब अच्छी तरह पार कर लिया है और अब उसके ऊपर सवा दो रुपये चल रहा है दोस्तों। अभी फिलहाल सवा नौ रुपये का भाव है स्टॉक का। तो अब बात करें कि यहाँ से अब क्या टारगेट होने वाला है अगला स्टॉक के लिए, तो अब यहाँ से दमखम है कि स्टॉक दस रुपये के टारगेट को हिट कर दे बड़े जल्दी ही दोस्तों। अगर रेंज की बात करें तो इसी को हम दस से ग्यारह रुपये की रेंज मान के चल सकते हैं कि अगर दस से ग्यारह रुपये की रेंज में स्टॉक आता है तो आप एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। जो ये दोस्तों दस से ग्यारह रुपये का टारगेट है दोस्तों, ये जो कंपनी के वैल्यूएशन है, कंपनी का जो भी धंधा है दोस्तों, और सब चीज़ों को देखते हुए टारगेट डिसाइड किया गया है। लेकिन दोस्तों क्योंकि स्टॉक में इतनी बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही है तो हो सकता है कि दस से ग्यारह रुपये के ऊपर भी चला जाए। और क्यों चला जाए दोस्तों, स्टॉक मार्केट में दोस्तों अगर कोई परचेज शेयर जो भी अभी शेयर बढ़ रहा है वो इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि कोई ना कोई शेयर में पैसा दबाया जा दबा के लगाया जा रहा है और जो भी सेलर आ रहा है उनको परचेज करा जा रहा है। अब अगर दस से ग्यारह रुपये की रेंज में, जैसे मैंने बताया कि बैंकों के पास बहुत सारे शेयर्स पड़े हैं इसी रेंज में और वो आते हैं और बेचते हैं, तो उन शेयर्स की वजह से ही सेलिंग प्रेशर आ सकता है दस से ग्यारह रुपये की रेंज में, जिसकी वजह से एक ये मेजर टारगेट होने वाला है। लेकिन अगर इस रेंज में आते जो भी बायर अभी परचेस कर रहा है जेपी पावर के शेयर है, अगर वो सभी जो शेयर्स आते हैं बैंक की तरफ से उनको पचा जाता है और दोस्तों उसके पास अच्छा खासा दमखम रहता है कि शेयर को और बढ़ाने का, और दस से ग्यारह जो दस से ग्यारह रुपये की रेंज है उसके ऊपर भी किसी वजह से स्टॉक निकल जाता है। वैसे तो बहुत हार्ड होने वाला है स्टॉक के लिए इसके ऊपर निकलना, लेकिन अगर किसी वजह से निकल जाता है तो फिर क्या टारगेट बना रहेगा दोस्तों। तो मान के चले तो अगर बुल के टारगेट मान के चले कि क्या रहेगा स्टॉक के लिए दोस्तों, तो वो रहेगा चौदह से पंद्रह रुपये। अगर किसी वजह से स्टॉक दस से ग्यारह रुपये की रेंज को पार कर लेता है तो दोस्तों हो सकता है कि स्टॉक चौदह से पंद्रह रुपये तक पहुंच जाए। लेकिन जैसे मैंने बताया यहाँ तक पहुंचना बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों हज़ारों करोड़ शेयर पड़े हैं बैंकों के पास, जो बैंक हो सकता है कि दस से ग्यारह रुपये की रेंज में आते ही बेचना चालू कर दें। अगर सपोर्ट की बात करें कि अगर नीचे में स्टॉक यहाँ से कल से ही या थोड़ या दस रुपये हिट करने के बाद ही सेलिंग प्रेशर आना चालू हो जाता है, तो यहाँ से अब स्टॉक के लिए क्या सपोर्ट रेंज होने वाली दोस्तों, तो जो मेन सपोर्ट लेवल होने वाला है स्टॉक के लिए वो रहेगा दोस्तों सात रुपये। सात रुपये पे आने पे हो सकता है कि एक स्टॉक अच्छा खासा सपोर्ट देखे दोस्तों। तो कुल मिला के कहें तो अगर आपके पास शेयर्स पड़े हैं और आप होल्ड करते हैं तो अगर दस से ग्यारह रुपये स्टॉक आ जाता है तो आप एक अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि शेयर में अच्छा खासा दमखम है और स्टॉक बढ़िया तेज़ी देख सकता है दस से ग्यारह रुपये आने के बाद भी, तो आप चौदह या चौदह से पंद्रह रुपये की रेंज के लिए थोड़े बहुत शेयर्स और होल्ड कर सकते हैं दोस्तों। फिलहाल कोई और अपडेट नहीं है जिसके बारे में हम डिस्कस करें इस वीडियो में। अगर कोई और अपडेट आता है तो उसके बारे में हम अगली वीडियो में जरूर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो ही तक थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। धन्यवाद।